इस प्रेडशीट सॉफ्वेर में जो हम काम करते हैं उसको सेव करना बहुत ज़्यादा जरूरी है कंप्यूटर की हार्डिस में या कोई भी पर्मानेंट मैमोरी के अंदर अभी जो भी स्क्रीन पर आपको नज़र आ रहा है यह सिर्फ अभी हमारे टेंपर ले हमें स्क्रीन नज़र आ रहा है यह हमारी कंप्यूटर में स्टोर नहीं होए अगर किसी वज़ए से यह बंद हो गया आपकी फाइल करप्ट हो गई तो हमें इसकी कॉपी नहीं मिलेगी तो इसे टाइम टू टाइम हमें से रहना चाहिए जल्दी तो इसकी पहचान देखो सबसे पहले त स्टाफिक या हमने कोई नाम नहीं दिया है तो इस तरह का नाम आ रहा होता है तो दूसरी पहचान क्या है देखें यहां पर स्टेटेस बार के अंदर यह बहुत चोटा सापको रैड कलर का साइन नजर आ रहा है इसका मतलब हमारी जो जो फाइल है वह भी सेव नहीं हुए तीसरा हमारे पास यहां जो आपकी टूल बार है आपकी स्टेंडर टूल बार इसके अंदर यहां यह वाले आइकन के ओपर यह हलका सा चोटा सा रैड डॉट नजर आ रहा है अगर यह नजर आ रहा है तो इसका मतलब हमारी फाइल अभी कंपिटर में सेव नहीं हुई है त यहां पर हम अपनी फाइल का नाम और टाइप दे सकते हैं इसके अलावा यही ऑप्शन ओपन करने के लिए हमारे पास दूसरा तरीका है हम फाइल में जाके सेव उप्शन यूज करेंगे तो भी हमें यही डायलोग बोक्स ओपन मिलेगा इसके लावा हम शॉटकट की यू सेव कर देंगे दूसरी चीज जो हम यहां ध्यान रखनी है वह हम फाइल का टाइप यह उसके एक्सेंशन है बाइडिफॉल्ट जो डॉक्यमेंट आपको स्प्रेडशीट सॉफ़एर यानि के अंदर सेव करते हैं वह डूट ओडियस होता है यह याद रखिए एक्जाम मे यहां पर हम सेव पासवर्ट भी कर सकते हैं और लुट करने के लिए पासवर्ड ही चाहिए होगा और हम यहां पर इसका नाम देने के बाद हम सेपर क्लिक कर देंगे यहां ऑपन नाम दिया था title bar के अंदर वो नाम change हो गया दूसरा यहां से जो वो red dot था वो भी चला गया और तीसरा हमारे पास जो यहां पर यह red color का symbol आ रहा था वो भी हट किया है तो अगर हम कोई भी changes अब अगर मैं यहां पर suppose कि यह 20 की जगा इसकी value 22 कर देता हूं तो देखिए मैंने फाइल में कोई changes किये जो save नहीं हुए है अभी तक तो देखिए दुबारा से यह color red हो गया है और यह red dot नदर आ गई यानि हमने copy तो save कर ली अपनी file के लेकिन उसमें कोई ऐसे changes कर दिये जो हमने अभी update नहीं किये हैं तो उसके लिए हम बहुत सिंपली या तो ctrl s shortcut की प्रेस करके उसको अपडेट कर लेंगे या यहां पर क्लिक कर देंगे या फाइल में से जाकर हम से पर क्लिक करेंगे तो भी हो से हो जाएगा तो हमें जब भी हम काम कर रहें तो हैविट बनानी चाहिए कि बार बार हम या तो keyboard से control s करते रहें या थोड़ी थोड़ी दिर बाद जाकर हम इस save वाले बटन पर क्लिक करते रहें ताकि हमारी फाइल में जो भी हम update करते जा रहें वो permanently save होते रहें किसी वह जैसे अगर हमारा computer shutdown हो जाए या hang हो जाए तो ऐसा ना हो कि हमें हमारी फाइल का कुछ हिस्सा ना मिले तो हम इन अलग-अलग तरीके से files को save कर सकते हैं ताकि जरूरत पढ़ने पर हम उसको दुब थैंक्यू वेरी मच मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बाबाय जैहिंद